गुड मॉर्निंग गाइस, आज हम बात करेंगे जयप्रकाश विश्वविद्यालय जो छपरा बिहार में इस्टेब्लिश्ड है। यहाँ पर पीएचडी का नोटिफिकेशन आया हुआ है। इस वीडियो में हम इनके फॉर्म के सारे प्रोसेस और नोटिफिकेशन में दिए गए सभी इंस्ट्रक्शन को स्टेप बाय स्टेप समझने का प्रयास करेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जो लोग हमारे यूट्यूब चैनल एग्ज़ाम एकेडमी पर अभी नए हैं वो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी ऑन कर लें ताकि पीएचडी या हायर एजुकेशन से संबंधित सभी इन्फॉर्मेशन वीडियो आप लोगों को सही समय पर मिलते रहें। गाइस, आप इस वीडियो का जो नोटिफिकेशन है हमारे Telegram चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं, जिस जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और साथ ही साथ आप लोग इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से भी इनका नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर इनका ऑफिशियल वेबसाइट दिया गया है जिसमें J P V admission dot O R G पे आप लॉगिन करके जा सकते हैं। तो जो विद्यार्थी यहाँ से अपनी पीएचडी करना चाहते हैं वो लोग इसके फॉर्म को भरने के लिए यहाँ पर जो न्यू अपडेट का यहाँ पर जो न्यू अपडेट्स का ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पर फॉर्म को फिलअप करने का जो लिंक है वो मेंशन किया गया है। आप लोग यहाँ से अपने फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं इनके नोटिफिकेशन पर और नोटिफिकेशन में सारे इंस्ट्रक्शन को समझ लेते हैं। गाइज़, यहाँ पर हमने इनका नोटिस डाउनलोड करके ओपन कर लिया है। आप लोग देख सकते हैं इसे नोटिस को रिलीज़ करने का जो डेट है यहाँ पर मेंशन है। ये नोटिस 10 अक्टूबर को ही रिलीज़ कर दिया गया था। इसमें जब आप लोग नीचे आएंगे तो आप लोगों को पढ़ने को मिल जाएगा कि इसमें पीएचडी नामांकन जांच परीक्षा के बारे में यहाँ पर एक सूचना दिया गया है, जिसको आप लोग इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर भी देख सकते हैं, जिसमें इनका वेबसाइट मेंशन किया गया है W W dot J P V dot A C dot in. यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि इनका जो आवेदन का जो डेट है वो 21 अक्टूबर से ही प्रारंभ हो गया था और साथ ही साथ जो इसका अंतिम डेट है यानी इन डेट जो दिया गया है वो 30 नवंबर को यहाँ पर मेंशन किया गया है। देख सकते हैं कि subject in which test will be conduct, यानी कौन-कौन से सब्जेक्ट के लिए यहाँ पर एग्ज़ाम जो है कंडक्ट कराए जाएंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं चार फैकल्टीज़ के तकरीबन 17 सब्जेक्ट के लिए यहाँ पर अप्लीकेशन मांगा गया है। इसमें आप लोग देख सकते हैं कि जो हिंदी के लिए यहाँ पर तकरीबन एक सौ उनतालीस सीटें यहाँ पर रखी गई हैं। उसके बाद फ़िलासफ़ी के लिए यहाँ 50 सीटें हैं, संस्कृत के लिए यहाँ पर तकरीबन 24 सीटें हैं, उर्दू के लिए 60 सीटें हैं, इंग्लिश के लिए 27 सीटें हैं, इकोनॉमिक्स के लिए 36 सीटें हैं, जियोग्राफी के लिए 24 सीटें हैं, हिस्ट्री के लिए 55 सीटें हैं, होम साइंस में यहाँ पर कुल सत्रह सीटें रखी गई हैं और पॉलिटिकल साइंस में तकरीबन बयासी सीटें रखी गई हैं। यहाँ पर आप लोगों को साइकोलॉजी में उनसठ सीटें देखने को मिल सकती है और बायोलॉजी में जो है यूनिवर्सिटी ने 26 सीटों पर एप्लीकेशन मांगा हुआ है। केमिस्ट्री में बासठ सीटों पर एप्लीकेशन मांगा गया है और फिजिक्स में कुल टोटल 118 सीटों पर एप्लीकेशन मांगा गया है। मैथमेटिक्स में 26 और उसके साथ जियोलॉजी में 19 और कॉमर्स में सैंतीस सीटों पर एप्लीकेशन मांगा गया है। यहाँ पर अगर यहाँ पर टोटल पीएचडी के लिए आठ सौ इकसठ सीटों पर एप्लीकेशन मांगा गया है। फैकल्टी वाइज यहाँ पर सीटें मेंशन की गई हैं। ह्यूमनिस्ट में जो है कि कुल टोटल 300 सीटों पर एप्लीकेशन मांगा गया है और उसके बाद सोशल साइंस में टोटल 273 सीटों पर एप्लीकेशन मांगा गया है। साइंस में दो सौ बावन सीटों पर और कॉमर्स में टोटल सैंतीस सीटों पर एप्लीकेशन मांगा गया है। यहाँ पर आप लोग जो इनकी एलिजिबिलिटी है इसका भी गाइडलाइन देख सकते हैं, eligibility for PhD admission test 2021 पे। यहाँ पर जो कैंडिडेट 55% मार्क्स के साथ अपनी मास्टर डिग्री कंप्लीट किया हुआ है वो इस फॉर्म को फिलअप कर सकता है। इसमें कुछ रिलैक्सेशन दिया गया है जिसमें 5% जो है एस सी एस टी के लिए यहाँ पर रिलैक्सेशन रखा गया है, यानी एस टी एस सी और बैकवर्ड या ई डब्ल्यू एस के लिए यहाँ पर 50%। यहाँ पर हम इनके टेस्ट फीस के ऊपर भी बात कर लेते हैं। आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर जनरल, बैकवर्ड या फिर ई डब्ल्यू एस के लिए पच्चीस सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस रखा गया है और एस सी एस टी और डिसेबल या फिर वुमेंस के लिए यहाँ पर सिर्फ पंद्रह सौ रुपया पर एंट्रेंस फ़ीस यहाँ पे रखा गया है। इसमें जो फ़ीस का इसमें जो फ़ीस का पेमेंट मोड है वो आप लोगों को ऑनलाइन प्रोसेस के थ्रू करना होगा, यानी आप लोग इसका जो फ़ी है वो ऑनलाइन ही पेमेंट कर सकते हैं। एग्ज़ाम एग्ज़ाम पैटर्न के ऊपर अगर बात कर ले तो इसमें कुल टोटल दो पेपर होने हैं जो सौ मार्क्स के हैं। एग्ज़ाम पैटर्न के ऊपर अगर यहाँ पर हम बात कर लें तो इसमें कुल टोटल दो पेपर होने हैं जो सौ सौ मार्क्स के यहाँ पर कराए जाएंगे। पहला पेपर जो रहेगा इसमें objective and multiple choice question on general and research aptitude, यानी इसमें जो है जनरल सब्जेक्ट से क्वेश्चन आएंगे और रिसर्च एप्टीट्यूड से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसमें जो दूसरा पेपर है उसमें आप लोगों का जो सब्जेक्ट लोगों का सब्जेक्ट टाइप क्वेश्चन पूछा जाएगा, यानी आप लोग जिस सब्जेक्ट से अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री आप लोगों ने क्लियर किया हुआ है या पोस्ट ग्रेजुएशन जिस सब्जेक्ट से आप लोगों ने पास किया हुआ है उसी सब्जेक्ट से रिलेटेड इसमें क्वेश्चन आएंगे। पर जो मिनिमम क्वालिफिकेशन जो मार्क्स आप लोगों को इस टेस्ट में लाना है उसमें जनरल कैंडिडेट के लिए 50% आप लोगों को पासिंग मार्क लाना है और जो रिजर्व कैंडिडेट हैं उनका 45%।
तो गाइज़, जो लोग बिहार से बिलोंग करते हैं या फिर जो बिहार से बाहर हैं और, और इस यूनिवर्सिटी से अपना पीएचडी कंप्लीट करना चाहते हैं तो इस वो लोग इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इस फॉर्म की लास्ट डेट जो है वो थर्टीन नवंबर तक ही रखी गई है, तो आप लोग थर्टीन नवंबर से पहले अपने फॉर्म को फिलअप कर लें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.